Hello everyone and I welcome you all to my channel exploring Delhi with Aadya. तो मैं आज लेकर आ गई हूँ संडे सदर बाज़ार का लेटेस्ट व्लॉग। और मार्केट में आपको पता है कभी भी कुछ भी मिलता है और वो भी अनबिलीवेबल प्राइजेस में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। <laughs> मैंने यहाँ से एक बहुत ही क्यूट सा दोस्त परचेज़ किया है, मैं आपको दिखाऊंगी, और बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल प्राइजेस में। और आज कौन कौन मार्केट आया था सदर बाज़ार के, कौन से एरिया में गया था, रुई मंडी में, ग्रीन मार्केट में, क्रॉकरी मार्केट में या संडे सदर पटरी बाज़ार में, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। यहाँ की अगर आपको दोस्तों लोकेशन जाननी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन कीजिए। संडे सदर बाज़ार का पूरा मैंने लोकेशन मैप बनाया हुआ है, कौन से एरिया में क्या चीज़ मिलती है, कब कब मार्केट लगता है, कब बंद रहता है, वो फुल डिटेल मैंने दी हुई है लोकेशन के साथ में मैप बना के। तो आप उसे ज़रूर देखिएगा ताकि जब भी आप सदर बाज़ार आएँ आपका टाइम और मनी दोनों सेव हो सके। तो इस मार्केट में आप जितनी जल्दी हो सके पहुँचे, क्योंकि सुबह सुबह ही ठंडे ठंडे में आप शॉपिंग कर लोगे तो बढ़िया रहेगा। तो चलिए बिना किसी देर के आज का व्लॉग शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। तो देखो अब यहाँ पे सुबह सुबह बिल्कुल खाली सड़क है संडे सदर बाज़ार की और बिल्कुल लोग आराम से शॉपिंग कर रहे हैं। मोस्ट ऑफ द शॉप्स यहाँ पर लगी हुई थी। फर्स्ट शॉप जो मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ आपको, कॉलेज बैग, स्कूल बैग मिल जाएंगे। इनके पास में यहाँ पे बोतलें भी मिल रही हैं पानी की, जगह जगह मिलेंगी अब तो क्योंकि गर्मियाँ आ गई हैं। इनके जस्ट पास में एक भैया जी ने सेल लगा रखी थी पर्स की, तो इनके पास छोटू से पर्स से लेके बड़े बड़े पर्स थे, लेडीज़ के बैग ही हैं सारे, तो ये आप यहाँ से ले सकते हो। इनके जस्ट ऑपोजिट में यहाँ पे डॉक्यूमेंट की फ़ाइल मिल रही थी, कैलेंडर मिल रहे थे। इसके बाद में एक भैया जी यहाँ पे बहुत ही अच्छे टेबल मैट्स और कुशन कवर लेके बैठते हैं। तो ये जैसे आप देख रहे हो, ये वाले जो अभी मैं दिखा रही हूँ वीडियो में, ये डेढ़ सौ के पाँच हैं। फिर आपको इस तरीके के फ्रिज मैट्स मिल जाएंगे जो कि सौ रुपये के छः हैं। इसमें कलर प्रिंट डिज़ाइन इनके पास काफ़ी सारे आपको मिलेंगे। जब भी आप ये फ्रिज मैट लेना कोशिश करना, जो भी आप लो फाइनल करो उसको निकाल के चेक कर लेना, क्योंकि अंदर से हो सकता है कटे फटे हों। इसके बाद में यहाँ पे ये बड़े वाले साइज़ के कुशन कवर्स हैं और इनका भी सेम ही प्राइस था। एक पैकेट में पाँच कुशन होते हैं। नेक्स्ट आपको मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, एक भैया जी ने पूरी फुल अपनी सूटों की दुकान लगा रखी है। सेल प्राइस आप देख सकते हो और सारे ही बहुत खूबसूरत थे। इसमें चंदेरी का, कॉटन का, ग्लेस कॉटन का था और जॉर्जेट का था। ये सब सूट यहाँ पे मिल रहे थे, सारे फ्रेश हैं। कपड़ा है ये सिला सिला हुआ नहीं है, लेकिन आपको बस काम इतना करना है कि पॉलीथिन में से निकाल के खोल के चेक करना है। आप भैया को ये बोल देना कि भैया ये वाला खोल के दिखाओ, पसंद आता है तो ठीक है। उसकी सलवार का कपड़ा देखो पूरा है कि नहीं है, है ना, दुपट्टा वगैरह चेक करो, उसके बाद परचेज़ करना। तो सुंदर थे बहुत ही सारे और देख सकते हो आसपास कोई भीड़ नहीं है, मेरे कोई पैर आपको नहीं दिख रहे होंगे। तो यहाँ पे ये भैया जी ने चादरों की सेल लगा रखी थी जो देख रहे हो आप, तो ये मात्र डेढ़ सौ रुपये में दे रहे थे। अब इसमें कितना कपड़ा मिलेगा आपको, एक पूरे डबल बेड साइज़ की चादर और इसमें दो तकिए के कवर भी निकल आएंगे, मतलब कि आपको इसी में से काट के सिलवाने होंगे, इतना कपड़ा आपको मिल रहा है। आगे यहाँ पे कोई सौ रुपये की बेडशीट सेल कर रहा था, क्योंकि सबका जो साइज़ है वो अलग अलग है, कोई डेढ़ सौ की, कोई सौ की। इसके बाद आगे यहाँ पे आ, सेल लगा रखी थी भैया जी ने कुर्तियों की, तो नीचे कुर्तियाँ थी सब सौ रुपये की और कुर्ती के प्लाजो के साथ में या शरारे के साथ में सेट इस तरीके के मिल रहे थे। प्राइस मैंने कोट कर दिया है। इनके ही पास में यहाँ पे दुपट्टे मिल रहे थे और इसमें ज़्यादातर कॉटन के थे, तो डेढ़ सौ के दो दुपट्टे भैया दे रहे थे। अच्छा, कॉटन के भी थे, नेट के भी थे, दोनों थे, डेढ़ सौ के दो भैया दे रहे हैं। तो आप अपनी कुर्ती के साथ में यहाँ पे जो है दुपट्टे का भी मैच लगा सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे देखोगे बहुत सारी बैक टू बैक आपको बेडशीट की दुकानें मिलेंगी। ये वही है दुकान, डेढ़ सौ की पाँच टी शर्ट। भाई अवॉइड करना ऐसी चीज़ें, बहुत ही ख़राब निकलती हैं पैकेट के अंदर से। और देखो आप सुबह सुबह कितना ठंडा ठंडा मौसम है, सूरज भी ठीक से नहीं उगा है और पूरी मार्केट आपको यहाँ पे लगी मिल रही है। बाकी ना बीच बीच में छोटे छोटे पटरी वाले होते हैं, वो देर सवेर आते रहते हैं, क्योंकि वो बैठ के दुकान नहीं लगाते, वो इधर उधर घूम घूम के सामान बेचते हैं, तो उनकी वजह से भी बाद में काफ़ी रश हो जाता है। नेक्स्ट आप यहाँ पे देखोगे तो भैया जी ने ज्वेलरी की बहुत ही अच्छी दुकान लगा रखी है। इनके पास में जो नेक पीसेज हैं, मतलब हर रंग के थे, हर डिज़ाइन के थे, कोई भी दो आप इसमें से चूज़ कर सकते हो। इसके नेक्स्ट आपको यहाँ पे बच्चों के फ्लोटर और ये चप्पलें मिल जाएंगी ओनली फिफ्टी रुपीज़ की सेल में। सारे ही बहुत सॉफ्ट हैं, तो ये आप परचेज़ कर सकते हो और इसको भी अच्छे से चेक ज़रूर कर लेना। नेक्स्ट आप देखोगे तो यहाँ पे फिर से बेडशीट्स मिल रही हैं, तो ये वाली जो मैं दिखा रही हूँ ये डेढ़ सौ रुपये की है। इनका भी साइज़ आपको काफ़ी बड़ा मिलेगा। अभी आपको और भी आगे चादरों की वैरायटी दिखाऊंगी, क्योंकि मार्केट में एंटर करते के साथ ही आपको सब बेडशीट ही मिलती है। इसके बाद एक और भैया जी ने यहाँ पे सूटों की सेल लगा रखी है, बिल्कुल इस तरीके के हैं जो आप दुकानों से ख़रीदते हो छः सौ सात सौ के, वो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट ऑफ में मिल रहे हैं। और देख सकते हो ये सारे फ्रेश हैं, एक ही कलर डिज़ाइन में आपको इतनी वैरायटी मिल रही है। ये फुलकारी दुपट्टे के साथ में था जो मैं दिखा रही हूँ, तो आपको बस जो काम करना है वो मैंने आपको बता दिया, चेक करके लेना है, ठीक है। सामान सब बढ़िया है। इसके बाद एक और यहाँ पे मुझे नेक पीस वाले भैया मिले, इनके पास में भी सेम प्राइस था, ठीक है। इनके पास में कुछ पीसेस हैवी वाले भी थे, मतलब आपकी हरी साड़ी है तो आप बिल्कुल उसका मैचिंग सेट ले सकते हो। आगे फिर से आपको इस तरीके के नेकलेसेस वगैरह बहुत मिल जाएंगे। अगर आपको ज्वेलरी ही लेनी है तो मैं आपको बताती हूँ कि आपको संडे को ही रुई मंडी वाली गली में जाना है। संडे सदर बाज़ार में जो रुई मंडी वाली गली है वो पूरा फेमस है ज्वेलरी, पार्लर, कॉस्मेटिक और हेयर एसेसरीज़ के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे आप देखोगे तो एक भैया बहुत ही बढ़िया लेगिंग बेच रहे थे। अगर इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती तो मैं दिखाती भी नहीं। तो प्राइस देखो यार पहले तो, मतलब इतने कम प्राइस में आप कपड़ा लेके भी सिलवाओगे तो भी आपको नहीं मिलेगी। और यहाँ पे सिली सिलाई भैया दे रहे थे।
नेक्स्ट यहाँ पे एक और बेडशीट की मैं शॉप दिखा रही हूँ। ये जो सारा बेडशीट है ना, ये कॉटन नहीं होता है, मैं आपको बता दूँ, ये ग्लेस कॉटन होता है, जो कि हल्का सा फिसलता है, थोड़ा सा, ठीक है, मिक्स होता है इसमें कॉटन, तो इसे ग्लेस कॉटन कहते हैं, उस तरीके का मटेरियल है। लेकिन इनका कलर डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया आपको मिलेंगे। तो इसका भी प्राइस मैंने आपको बता दिया। आगे आपको पानी की बोतलों के बहुत ऑप्शन मिल जाएंगे। जो पैकेट में आप देख रहे हो तो ये ठंडा गर्म रखने वाली है, भैया ने बताया। इसके बाद आपको अगर नॉर्मल चाहिए प्लास्टिक की तो वो भी इनके पास में मिल जाती है। एक एक लीटर की सारी बोतलें हैं, ठीक है, ये आप ले सकते हो। बच्चों की स्कूल की बॉटल भी है, ढाई सौ रुपये का इनके पास में चॉपर था। अब नेक्स्ट मैं दिखा रही हूँ, इनके पास में बेडशीट सबसे हटके थी और सेल प्राइस भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है। ये डबल बेड की एक ही बेडशीट आपको मिल रही है, मतलब अपने बेड के लिए एक ही बेडशीट आपको यहाँ पे मिल रही है। बस इसमें ख़ास बात ये थी कि इनकी चारों तरफ ना पाइपिंग की हुई थी। बाकी जो आपको पिछले मैंने टुकड़े दिखाए बड़े-बड़े थान के, उनमें चारों तरफ में पाइपिंग नहीं थी। ये सिली सिलाई वाली चादर थी चारों तरफ से, इसलिए इसका प्राइस इतना है। लेकिन कलर और डिज़ाइन भैया के पास बहुत ही ज़्यादा सुंदर थे। इनके साथ में ये कवर नहीं लाए थे, सिर्फ और सिर्फ बेडशीट्स दे रहे थे, पर काफ़ी बढ़िया की क्वालिटी थी इनके पास, ठीक है। तो अगली बार अब ये होगा या कुछ और होगा वो नेक्स्ट टाइम कवर करूँगी। आगे एक भैया जी यहाँ पे मेटल की और वेलवेट की बैंगल्स का बॉक्स सेल कर रहे थे। तो बॉक्स लोगे तो अलग प्राइस है और अगर आप सिंगल लेना चाहो तो ये आपको सत्तर रुपये का एक देंगे, ठीक है। बॉक्स लेने का फ़ायदा तो है और इसमें लगभग आपको आठ दर्जन चूड़ी मिल रही है एक बॉक्स में। एक बॉक्स में आपको आठ दर्जन चूड़ी मिल जाती है। कलर वगैरह बहुत सारे हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे दुकान मिलेगी जहाँ पे भैया हमेशा नेट के पर्दे लिए होते हैं। प्राइस भी आप देख सकते हो। इसकी मुझे सबसे अच्छी बात लगती है कि एक तो लाइट कलर के हैं और नेट के हैं और साथ में इसमें ऊपर छल्ले भी लगे हुए हैं। तो और क्या चाहिए यार, सिला सिलाया पूरा पर्दा है, बस आपको लेना है और घर में जाके टांग देना है। तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है, चेक करके भैया सारा दिखाते हैं। इसके नेक्स्ट यहाँ पे देखोगे फिर से एक बेडशीट की शॉप है। अब इनके पास में जो फैब्रिक है वो बहुत ही लंबा चौड़ा वाला है, इसलिए इसका प्राइस इतना है, ठीक है ना। इसमें आप जब बीच से कट करोगे तो आपकी दो चादरें निकल आएंगी डबल बेड की। तो सबके पास में अलग-अलग प्राइस रहता है, जो भी आप लेना बस चेक करके लेना। बच्चों के फ्लोटर चप्पलें बहुत हैं और गर्मियों का सीज़न है ना, तो आपको जगह-जगह मार्केट में ऐसे प्लास्टिक के जग और प्लास्टिक के ग्लास मिल जाएंगे। तो ये पूरा सेट आता है, छः ग्लास और एक जग का। इसके बाद एक अंकल जी यहाँ पे बेच रहे थे बलून, तो इन्होंने भी सेल लगा रखी थी, बीस-बीस रुपए के पैकेट हैं बलून के, लेकिन अच्छी क्वालिटी वाले थे। सो ये आप ले सकते हो। इसके बाद मार्केट में जगह-जगह आपको किचन का सामान मिलेगा और अगर आपको बिल्कुल एग्जैक्ट किचन के गृहस्थी वाले सामान की तरफ ही जाना है तो आप संडे को सदर क्रॉकरी मार्केट जाना, वहाँ पे फुल इसी तरीके का सामान आपको देखने को मिलेगा। अब आप आगे देखो, यहाँ पे मात्र डेढ़ सौ रुपये में पाँच इतने बढ़िया वाले पर्स मिल रहे थे।
मैं ये नहीं कह रही कि ये बहुत ही ज़्यादा मजबूत हैं, लेकिन आप इतने कम प्राइस में और क्या ही लोगे। डेढ़ सौ रुपये में पाँच इतने बढ़िया पर्स मिल रहे थे। इसके आगे जो मैं ये पाउच और छोटे पाउच दिखा रही हूँ ज़िप वाले, तो सौ रुपये का इसमें एक है जो पीछे रखा है बड़ा वाला, और आगे जो रखे हैं वो सौ रुपये के दो आपको मिल जाएंगे। चाहो तो आप इसमें कॉस्मेटिक रख लो, बच्चों का स्टेशनरी आइटम कुछ भी रख सकते हो। इसके बाद आपको मार्केट में जगह जगह बहुत ही सुंदर राजस्थानी चूड़ियाँ, कड़े इस तरीके के मिल जाएंगे बॉक्स वाले। तो एक ही सेल प्राइस था, यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है। और यहाँ पे आपको ऐसे रिबन्स के पैकेट मिल जाएंगे। अब ये पूरा पैकेट आपको लेना होता है, इसमें से एक दो निकाल के वो नहीं देते, क्योंकि एक पूरा पैकेट ही इतना सस्ता है जिसमें कि आपको किसी में बारह, किसी में चौबीस इस तरीके से रिबन मिल जाते हैं। और अगर आप सिलाई कढ़ाई जानते हो तो आपको यहाँ पे सिलाई का भी पूरा का पूरा सामान मिलेगा, धागा, रील, सुई, सब धागा वगैरह सब मिलता है। सो नेक्स्ट यहाँ पे बॉटल्स की एक बहुत ही बढ़िया भैया ने दुकान लगा रखी थी। एक सौ बीस रुपये से इनके पास में बॉटल स्टार्ट है। जो पानी ठंडा गर्म रखने वाले लोग कहते हैं वो तीन सौ साढ़े तीन सौ की मार्केट में मिल जाती है। इनके पास में बच्चों के टिफ़िन भी मिल जाएंगे, क्योंकि मार्च ख़त्म होते ही बच्चों को फिर से नई क्लास में जाना है। और आप सबके बच्चों को बहुत सारी शुभकामनाएं एडवांस में, उनके एग्ज़ाम्स के लिए भी, रिजल्ट्स के लिए भी और नई क्लास में जाने के लिए भी। नेक्स्ट आपको मैं दिखाती हूँ, यहाँ पे बहुत सारे क्यूट क्यूट से स्टफ़ टॉयज़ मिल रहे थे। और वीडियो के एंड में जो मैंने आपको स्टफ़ टॉय दिखाया है वो बिल्कुल भी देखना मिस मत करना, बहुत अच्छा वाला सरप्राइज़ है। नेक्स्ट आपको एक और यहाँ पे कड़ों की दुकान में दिखा रही हूँ। तो इनके पास में हैवी वाले भी थे और चूड़ियों वाले भी थे कड़े, मतलब जो कड़े लगते हैं ना चूड़ियों के साथ में वो भी थे और चूड़ियाँ भी थी। तो 120 के वो सब अंदर अंदर में था। इसके बाद यहाँ पे एक भैया जी मैंने देखे जो कि बच्चों के टॉयज़ लिए हुए थे। तो इनके पास महंगे से महंगा जो आइटम है खिलौने में वो मात्र साठ रुपये का है। कोई बीस का है, कोई तीस का, कोई चालीस, कोई पचास, कोई दस, इस तरीके से ये पूरे इन्होंने लगा रखा था। तो बच्चे अगर आपके साथ मार्केट में आते हैं, वो ज़िद करते हैं ना कि वही उनका भी मन बहलाने के लिए उनको कुछ दिला दो, तो उनको चुप कराने के लिए बहुत ही अच्छी दुकान है। तो इनसे भी आप कुछ भी परचेज़ करना, चलवा के चेक करके लेना। इनके जस्ट बगल में यहाँ पे बॉयज़ के ट्राउज़र्स मिल रहे थे, जो कि ऐसा सिंथेटिक वाला मटेरियल होता है वो भी था और कॉटन वाला भी था, दोनों थे इन भैया जी के पास में। नेक्स्ट इनके बाद आपको यहाँ पे एक सेल मिलेगी ओनली रुपीज़ फाइव, पाँच रुपये में क्या ही आता है आजकल सोचो। तो यहाँ पे ईयरबड का पैकेट मिल रहा है, पूरा का पूरा क्लिप का पत्ता मिल रहा है, बड़े मोतियों वाले सुंदर सुंदर क्लिप्स मिल रहे हैं, इतने बड़े बड़े साइज़ के क्लचर मिल रहे हैं। कोई भी आइटम आप इनसे ले सकते हो पाँच रुपये में। इनके ऑपोजिट में यहाँ पे टॉवल वाले भैया ने दुकान लगा रखी थी, क्योंकि गर्मियों में तो एक दिन में लोग चार चार बार भी नहाते हैं और सर्दियों में वो एक बार में ही नहाना मुश्किल हो जाता है। तो टॉवल्स आप यहाँ से ले सकते हो। इनके जस्ट बगल में हैंकी मिल रहे हैं, अच्छे से अच्छी क्वालिटी आपको इनके पास में डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी रुपये का पैकेट मिलेगा, जिसमें कि बारह मिलते हैं आपको। और देखो चारों तरफ खाली बिल्कुल। अब आप आते हो दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, जो धक्का जो मुक्का होता है मैं क्या बताऊं आपको सब पता ही है। इसलिए कोशिश कीजिए मार्केट में जल्दी से जल्दी पहुंचने की। उसके बाद आप जिस टाइम धक्का मुक्की शुरू होती है आप शॉपिंग करके आराम से घर जा सकते हो। तो यहाँ पे मैं दिखाती हूँ, एक भैया जी शिफॉन के दुपट्टे सेल कर रहे थे, हर कलर था इनके पास में। सेल प्राइस भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है। आप जब ख़रीदना जो ये इन्होंने ऐसे रस्सी बना रखी है, रस्सी को खुलवा के चेक करके फिर लेना, नहीं तो मत लेना, अंदर से हो सकता है कटा फटा हो, किसी को नहीं मालूम। इसके बाद यहाँ पे ना ये की होल्डर्स होते हैं जो कि आप दीवार में लगाते हो तो वो मिल जाएंगे। इनमें भी सब में अलग अलग मैटर लिखा हुआ है, राधे राधे सात सौ छियासी भी है, हर हर महादेव भी है, तो ये आपको मिल जाएंगे। इनके जस्ट बगल में फ़ोटो फ्रेम मिल रहे हैं भैया जी के पास में, तो ये भी आप चेक करके लेना, टूटे फूटे ना हो। इनके जस्ट बगल में एक भैया जी ने क्या बढ़िया बेल्ट्स की शॉप लगा रखी थी। मैंने पहली बार पहली बार पहली बार ऐसे बेल्ट के डिज़ाइन देखे हैं और सेल प्राइस देख सकते हो। जो इन्होंने यहाँ फोल्ड करके रखी है उसमें भी सेम यही डिज़ाइन थे। स्क्रीनशॉट लेके जूम करके देखना भाई साहब, एक से बढ़कर एक। पूरे सदर में मैंने ऐसी, सदर में तो क्या पूरे दिल्ली में अभी तक ऐसी बेल्ट्स नहीं देखी। इनके जस्ट बगल में एक भैया जी सनशेड्स और ग्लासेस सेल कर रहे थे। ये देखो कितना स्टाइलिश है ये। तो इनके पास एक ही सेल प्राइस था, कोई भी आइटम इसमें से आप ले सकते हो। मतलब कुछ तो ऐसे थे जो गर्ल्स और बॉयज़ दोनों लगा सकते हैं। इसके बाद एक भैया जी यहाँ पे हेयर एसेसरी की शॉप लगा रहे थे, तो वो ना बस लगा ही रहे थे, तो मैंने ज़्यादा प्राइस पूछ के इनको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं किया। तो इनके पास आपको जूड़ा के हेयर पिन मिल जाएंगे, चाइनीज़ क्लिप्स मिल जाएंगी, कोरियन क्लिप्स मिल जाएंगी। और ये देखो इनके पास में नया है, पाउच के अंदर आपको ऐसे रिबन्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो प्राइस मैंने कोट कर दिया है। चाइनीज़ क्लिप्स वगैरह भी हैं, ये आर्टिफिशियल फ्लावर्स है लेकिन अच्छी क्वालिटी वाले जो इम्पोर्टेड होते हैं वो वाले इनके पास में है। तो इस तरीके के बॉक्स यहाँ पे डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में मिल जाते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके की रस्सियाँ मिल जाएंगी। तो ये सिंगल अगर लोगे तीस रुपये की है, अदरवाइज़ चार मिलेंगे आपको सौ रुपये की। इसमें आप कपड़े वगैरह सुखाने के लिए यूज़ कर सकते हो। ये पूरा नाड़ा है जो नारियल बना के रखा हुआ है भैया ने, तो ये चालीस मीटर है मात्र पचास रुपये का, ठीक है। तो ये सब रस्सियाँ वगैरह आप यहाँ से ले सकते हो। कॉटन की भी है, नायलॉन की भी है और आपको मार्केट में जगह जगह इस तरीके की डिज़ाइनर ट्रे मिल जाएंगी। तो यहाँ पर एक बच्ची सेल कर रही थी, तो ये है तीन ट्रे का सेट आपको सौ रुपये में मिलेगा। और जितने भी लोग दुकान लगाते हैं, होलसेलर हैं, उनको पता है नवरात्रि करीब हैं, तो मार्केट में आपको भर भर के सामान मिलेगा नवरात्रों का। आप देखो ये भैया बिल्कुल खाली बैठे हैं, बिल्कुल खाली, और इनके पास कोई भी ग्राहक नहीं है। इस टाइम पर दुनिया सो रही होगी या तो या तो घर से निकली होगी। तो मैं आपको कहती हूँ इस टाइम पर आप मार्केट में पहुँचो, आपको ज़्यादा सहूलियत मिलेगी और चोरी चकारी का डर भी नहीं रहेगा। देखिए मैं कितने आराम से आपको हर चीज़ दिखा रही हूँ, ऐसा तो नहीं है दुकान मैंने लगाई है, है ना, भैया जी लगा के बैठे हैं। तो जब आप जितनी देर से आओगे उतना आपको धक्का मुक्की मिलेगी और उतनी आपको बेचैनी बढ़ेगी भीड़ भाड़ वाली मार्केट में। खुले के टाइम पर, ठंडे के टाइम पर मार्केट में आओ तब शॉपिंग करो। इसके बाद एक भैया जी हैं, इनके पास में ना आपको खूंटियाँ और हैंगर्स, ये सारे हुक वगैरह बहुत ही बढ़िया मिलते हैं। तो ये मल्टीपर्पज़ हैंगर है, आप कहीं पे भी इसे लगा सकते हो। एटी रुपीज़ का। इसकी प्लास्टिक क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। और इनके पास में बर्तन जो धोने के, जोने के कह रही हूँ, बर्तन धोने के जूने मिल जाएंगे। छन्नी है इस तरीके की।
मात्र पचास रुपये, बीस रुपये इस तरीके की। प्लास्टिक वाली सस्ती हैं, स्टील वाली थोड़ी सी महँगी मिलेगी, ठीक है। और नींबू निचोड़ने की मशीन है पचास की, साठ की, साइज़ वाइज। और यहाँ पे इनके पास में बगल में एक भैया जी बहुत ही अच्छी स्पून क्वालिटी है इनकी, स्टेनलेस स्टील में ये दे रहे थे। और इनके पास ना मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा, काइंड ऑफ कैसरोल कह सकते हो, वैसे ठंडा गर्म रखने वाला नहीं है ये, हंड्रेड रुपीज़ का है खाली। मतलब जो भगोना हम घर में नॉर्मल यूज़ करते हैं उसको उन्होंने नीचे से प्लास्टिक का और ऊपर प्लास्टिक का ढक्कन लगा के डिज़ाइनर बना दिया। काफ़ी स्मार्ट लग रहा था देखने में। और इनके पास में ऐसी हैंडल वाली आपको बॉटल मिल जाएगी। सो प्राइस मैंने कोट कर दिया है। एक तो ये हैंडल वाली है और इसके बगल वाली जो है वो आपको पैकेट में मिलेगी, बस ये दोनों में फ़र्क है। दोनों ही भैया ने बताया ठंडा गर्म रखती हैं बारह घंटे तक, अब वो तो यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा। और इस तरीके का सेट आप ले सकते हो इनसे, प्राइस भी मैंने कोट कर दिया है। इसमें क्या है, आप लोगे तो थोड़ा बहुत डिस्काउंट भैया लोग कर देते हैं। और ये कैसरोल है स्टेनलेस स्टील का, क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, हालांकि कोई फेमस ब्रांड नहीं है लेकिन प्राइस वाइज मुझे काफ़ी सही लगा, साढ़े तीन लीटर का। तो ये संडे सदर बाज़ार में आपको लेफ़्ट साइड में मिल जाएंगे। इनका फेस अभी आप देख लो, नंबर भी मैंने इनका मेंशन कर दिया है। ये एक और कैसरोल की दिखा रहे हैं वैरायटी। तो कई लोग ट्रैवल करते हैं या घर में गेस्ट आ रहे हैं, आप इसमें सर्व करके आराम से जो है अपना खाना रख सकते हो, ठीक है। इनका नंबर यहाँ पे मैं शेयर कर रही हूँ। तो इनकी जो शॉप है देख लो आप, जॉकी के बिल्कुल सामने यहाँ पे भैया की दुकान लगती है, ठीक है। यहाँ पे ये भैया मिल जाएंगे। इनसे आगे आप देखोगे तो यहाँ पे होम डेकोर के लिए आपको छोटे-छोटे वाले वासेस मिल जाएंगे आर्टिफिशियल फ्लावर्स के। सौ के छः हैं, कहीं भी आपको सौ के छः नहीं मिलेंगे, सिर्फ सदर में ही मिलेंगे। कहीं सौ के चार मिलते हैं, कहीं सौ के तीन मिलते हैं। इसके बाद आपको होम डेकोर के लिए वॉल क्लॉक्स मिल जाएंगी। इन भैया के पास ना दिवाली के टाइम पे जो घड़ियाँ आती है वो देखने लायक होती हैं। तो फ़िलहाल तो इनके पास में सब सोबर सिंपल सी थी। जो फर्स्ट मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ ये वुडन लुक में, ये आप ले सकते हो मात्र डेढ़ सौ में। ऑनलाइन यही प्राइजेस आपको तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ के मिलते हैं। और पीछे आप यहाँ पे देखोगे तो सबसे पीछे जो मैं दिखा रही हूँ ये काफ़ी बड़े वाले साइज़ हैं, जो परात का साइज़ होता है ना, इतने बड़े वाली घड़ियाँ हैं, तो वो थी पाँच सौ की। एंकर वाली आपको मिल जाएंगी ढाई सौ से साढ़े तीन सौ रुपये के बीच में। और ये जो ग्रीन वाली आप देख रहे हो ये आपको टू हंड्रेड की मिल जाएगी। और मुझे कमेंट करके प्लीज़ याद दिलाओ इसमें क्या मटेरियल होता है जो रात को जल वो लाइट करता है, मतलब दिख रहा होता है, रेडियम होता है, क्या होता है, प्लीज़ कमेंट करना। सो शॉप की लोकेशन मैं दिखा रही हूँ, यहाँ पे ऐसे बोर्ड्स लगे हुए हैं, गांधी मार्केट जो छोटा गेट बड़ा गेट जो भी है उसके सामने भैया मिलेंगे। और पूरे संडे सदर मार्केट में एक ही भैया है जो बहुत ही सुंदर इस तरीके के आपको थालपोश और तोरण लिए हुए मिलेंगे। तो इनके पास में जो तोरण है वो पचास रुपये से शुरू हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा सुंदर हैं। अगर आप में से कोई लेना चाहता है ले सकता है। ये जो यहाँ पे मैं ट्राई कलर वाला दिखा रही हूँ जूम करके, ये आपको सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का मिलेगा और ये सारी बहुत खूबसूरती से बुने गए हैं। थालपोश भी इनके पास में पचास रुपये से शुरू हो जाता है और बड़े से बड़ा भी आपको सौ डेढ़ सौ तक का मिल जाएगा। आगे मार्केट में जैसे कि मैंने बताया बच्चों का स्कूल शुरू होने वाला है ना, तो बच्चों के स्कूल से रिलेटेड बहुत सामान मिलेगा। आप चाहो तो पर्सनल यूज़ के लिए ले लो, रिटेल में, होलसेल में, कैसे भी।
और अप्रैल में आपको पता है शादियाँ भी बहुत हैं, तो यहाँ पर आपको चूड़े मिल जाएंगे, राजस्थानी, पंजाबी, हर तरीके के। इनमें जो मैक्सिमम प्राइस है वो साढ़े तीन सौ का है, ठीक है। सब कुछ उसके अंदर है, कोई डेढ़ सौ, कोई दो सौ। और यहाँ पे एक भैया जी ने अलग से सेल लगा रखी है मात्र पचास रुपये में, आप इस तरीके से ले सकते हो। साइज़ भी इसमें आपको दो चार, दो छः, दो आठ सारे ही मिल जाते हैं। बस आप हर चीज़ को प्लीज़ चेक कर लेना और जो भी सामान लो उसको देखते जाना कि आपने अपने पास रख लिया है या नहीं। कई लोग ख़रीदते हैं और वहीं भूल जाते हैं, तो ध्यान रखना। इसके बाद यहाँ पे एक भैया आपको मिलेंगे जो कि आर्टिफिशियल फ्लावर्स रखते हैं। तो ये मेरे हाथ में जो आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। इसका पिंक ऐसा है कि वीडियो में थोड़ा रेड लग रहा है, बट काफ़ी अच्छा पिंक था, ओनली हंड्रेड रुपीज़ का। और अब आपको पता है क्योंकि नवरात्रे आ रहे हैं तो मार्केट में आपको ना जगह जगह बहुत ही सारे पोस्टर्स के ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे देखोगे खाटू श्याम जी के हैं, भगवान जी के हैं, बच्चों की काउंटिंग वाले। और ये जो मैं दिखा रही हूँ इसका मुझे साइज़ याद नहीं आ रहा बताने में, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, लगभग चार फुट का पोस्टर था, वन ट्वेंटी रुपीज़ का। और यहाँ जो मैं दिखा रही हूँ ये ओनली थर्टी रुपीज़ में आपको मिलेगा। क्वालिटी और प्रिंट डिज़ाइन भी बहुत ही बढ़िया है। आप चाहो तो इसे अपने एरिया में ले जाके जो है फ्रेम भी करवा सकते हो दीवार पे लगाने के लिए। तो ये जो मैंने बड़ा वाला आपको दिखाया था 120 का है। इस तरीके के और भी आपको two D, five D, three D वाले मिल जाएंगे भैया जी के पास में। ओके, अगली जो मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ दुकान, ये भी हमेशा संडे सदर मार्केट में लगती है। इनके पास आपको लेडीज़ फुटवेयर काफ़ी अच्छे मिलेंगे, बच्चियों के भी मिल जाते हैं। तो बच्चों वाले सौ के और लेडीज़ वाले जो हैं सौ और डेढ़ सौ दोनों ही रेंज में रहते हैं। नेक्स्ट एक भैया जी ने यहाँ पे कुर्तियों की सेल लगा रखी थी सिर्फ सौ रुपये की। इसमें कॉटन और रियॉन दोनों ही हैं। इनमें जो कुर्तियाँ हैं ना वो ज़्यादा बड़े साइज़ नहीं होते, यहाँ पे आपको डबल एक्सल तक की कुर्ती मिल जाएगी। आगे मैं आपको हनी भैया के ब्लाउजेस की शॉप पर लेकर आ गई हूँ। जैसे आप बढ़ोगे कुतुब रोड की तरफ, बारह टूटी चौक से कुतुब रोड की तरफ जाओगे तो इनकी शॉप आपको राइट हैंड साइड पर मिलेगी। सो इनके पास में जो स्टार्टिंग है वो सत्तर रुपये से हो जाती है और बड़ा कोई फैंसी होगा तो वो आपको तीन सौ रुपये का मिल जाएगा। और सभी जो इनके पास ब्लाउजेज़ है वो पैडेड रहते हैं। जैसे ये मेरे हाथ में आप देख रहे हो कट स्लीव्स का है, आम, क्या मटेरियल था इसका, सिल्क जैसा है, तो ये आपको चंदेरी सिल्क जैसा है, तो ये आपको डेढ़ सौ रुपये का मिल जाएगा। ऐसे बटरफ्लाई विंग्स वाले दो सौ ढाई सौ रुपये की रेंज में मिल जाते हैं। आगे फिर से देखिए कितनी डिज़ाइनर और खूबसूरत यहाँ पे ट्रे मिल रही हैं। तो ये सेट है तीन का, आपको मिलेगा मात्र एक सौ बीस रुपये में। इसमें भी ये लोग बार्गेनिंग कर देते हैं कभी-कभी ना, अगर कोई डेढ़ सौ एक सौ बीस की दे रहा है तो सौ रुपये की दे देते हैं। और गर्मियों की हवाई चप्पल यहाँ पर आपको बहुत ही सुंदर सुंदर मिलने वाली हैं, बच्चों की, बड़ों की, सभी की। तो ये डेढ़ सौ रुपये में दो आप कोई भी ले सकते हो। इसके बाद इनके जस्ट बगल में एक भैया जी के पास में हर तरीके का आइटम था, मतलब जो भी हमें घर गृहस्थी में चाहिए होता है, रबर बैंड, रिबन्स, लिफाफे, शगन के सब मिल रहे थे। इसके बाद एक नए डिज़ाइन की यहाँ पे मैंने चप्पलें देखी, सैंडलें देखी सॉरी, तो ये सौ रुपये की सेल में भैया दे रहे थे। इसमें पीछे ना सपोर्ट के लिए भी दे रखा है और ये एडजस्टेबल है, तो ये आप यहाँ से ले सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे एक भैया जी बहुत ही प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से वॉलेट सेल कर रहे थे हंड्रेड रुपीज़ के दो। तो ये लेडीज़ वॉलेट हैं बेसिकली, इनमें कलर वगैरह काफ़ी प्यारे हैं, काफ़ी लाइट वेट भी है। बस आप कहीं रख के भूल मत जाना, भगवान करे ये सारे वॉलेट जिसके पास में भी जाएं उनका पर्स हमेशा भरा रहे और उनके पास रहे। <laughs> इसके बाद जो मैं आपको भैया की दुकान दिखा रही हूँ, इनके पास में बहुत ही नए तरीके की टॉर्च मैंने देखी। मैंने तो पहली बार देखी, आपने देखी नहीं देखी मुझे नहीं पता। तो ये सोलर सिस्टम से भी चलती है और बिजली से भी चलती है। एक बार अगर चार्ज हो जाए तो ये साढ़े चार घंटे तक चलेगी, ठीक है। तो इसकी जो छोटे वाली है वो तीन सौ रुपये की मिलेगी आपको, बाकी चाइनीज़ वाली तो यहाँ पे दो सौ ढाई सौ की मिलती है। इसकी जो स्टार्टिंग है यहाँ पे टॉर्च की भैया के पास सत्तर रुपये से हो जाती है। मार्केट में आपको इस तरीके के जगह जगह पे चूड़े मिल जाएंगे राजस्थानी वाले। तो ये बॉक्स के साथ में आता है तीन सौ रुपये का, ये जो आप देख रहे हो। इसमें भी आपको साइज़ वगैरह पूरे मिलेंगे। इनके पास भी जो चूड़ों की शुरुआत है वो डेढ़ सौ रुपये से हो जाती है। हैवी से हैवी भी मिल जाएंगे आपको और दोनों हाथों के रहते हैं, ये सब आप ले सकते हो। रेड है, मैरून है, सब कलर मिल जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे एक भैया जी ने दुकान लगा रखी थी पर वो यहाँ पे बैठे नहीं थे, तो उनके बगल वाले भैया ने बता दिया। इनके पास ये आर्टिफिशियल फ्लावर ज्वेलरी मिल जाएगी डेढ़ सौ रुपये की, ठीक है। नीचे जूड़े मिल जाएंगे पचास से साठ रुपये की रेंज में। इसके बाद एक भैया जी यहाँ पे चूड़ियाँ लगाए हुए थे तीस तीस रुपये में। देखिए कितने प्यारे कड़े हैं। तो ये आपको मेटल के ऊपर ऐसे कांच वाला कट का पता नहीं क्या इन्होंने चिपका रखा होता है, पर बहुत सुंदर लगते हैं। इसके बाद एक आंटी जी यहाँ पे बैग्स की शॉप लगाती हैं। इनके पास जो बैग्स हैं दूर से देखने में बिल्कुल ऐसा लगता है कि लेदर के हैं, लेकिन ये सब रैक्सीन है। इनके पास स्टार्टिंग सौ रुपये से हो जाती है, डेढ़ सौ, ढाई सौ, दो सौ इस तरीके के। और नेक्स्ट यहाँ पे नवरात्रे आ रहे हैं तो आपको माता की चुन्नियों के भी बहुत सारे स्टॉल मिलेंगे। ये भैया काफ़ी अच्छी चुन्नियाँ लिए हुए थे, पर ये होलसेल में ही देते हैं, मतलब दर्जन के हिसाब से ही देते हैं, तो सिंगल यहाँ पे नहीं मिल रही थी। अभी मैं आपको लेकर आ गई हूँ उसी दुकान पर जहाँ से मैंने अपना वॉलपेपर परचेज़ किया था। तो इनकी लोकेशन अभी दोबारा भी दिखा दूँगी, पहले देख लेते हैं आज भैया कितने सारे वॉलपेपर लेकर आए हुए हैं। देखिए उस टाइम बस उन्होंने लगा लो कि काफ़ी हद तक तो दुकान लगा रखी थी और बाकी सब वो बस लगा ही रहे थे। तो ये जो रोल मैं आपको दिखा रही हूँ, ऑनलाइन आप देखोगे तो ढाई सौ तीन सौ का मिलता है। भैया जी के पास में पाँच मीटर का रोल है, ये सिर्फ डेढ़ सौ रुपये का। साथ ही साथ आपको फ्रिज मैट मिल जाएंगे सौ रुपये से लेके डेढ़ सौ रुपये के, क्योंकि सबकी जो क्वालिटी है वो अलग अलग है, साइज़ भी अलग अलग है। तो ये वॉलपेपर यार काफ़ी बढ़िया थे, डार्क भी थे भैया के पास, लाइट कलर भी थे। मैं इसे ले जा चुकी हूँ, यूज़ भी कर चुकी हूँ, काफ़ी बढ़िया निकला वो। तो ये आप इनसे ले सकते हो। इनकी लोकेशन अभी मैं आपको बताऊंगी, प्लीज़ वीडियो ध्यान से देखिएगा। और जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि संडे सदर में जो भी नया नया आइटम आता है वो मैं आपको टाइम टू टाइम अपडेट देती रहती हूँ। वो भी वही चीज़ें दिखाती हूँ जो क्वालिटी की हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं फ्रिज मैट है, सौ से लेके डेढ़ सौ रुपये तक के बीच में मिलेंगे। और ये सारे देखिए वॉल वॉलपेपर्स हैं, ये वो वॉलपेपर हैं जिनमें पीछे आपको स्टिकर दिया होता है, ओके। तो इनके जस्ट पास में इनकी पहचान है कि एक बहुत बड़ी सी ना स्टफ़ टॉय की दुकान लगती है। एक ही है इस तरीके की स्टफ़ टॉय की दुकान। उनके बिल्कुल पास में आपको ये wallpaper, table cover, fridge cover वाले भैया मिलेंगे पीले से शटर के पास में। तो अब चलते हैं इस स्टॉल पर जहाँ पे स्टफ़ टॉय मिल रहे थे और प्राइस देख सकते हो। मतलब मैं खुद बेहोश होने वाली थी यार, ये कैसे हो सकता है। अगर आप इसको दुकान पे लेने जाओगे ये दो हज़ार पच्चीस सौ से कम के नहीं थे, क्योंकि इनकी जो क्वालिटी है ये वो थी जो हर चीज़ में मिलते हैं, समझ रहे हो आप। सुपर डुपर हिट वाला जो फर क्वालिटी होता है ना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट वाला वो क्वालिटी था और इतने कम प्राइस में। तो मैं तो खुद को कंट्रोल कर नहीं सकती, मेरा अंदर का बच्चा जाग गया <laughs> ये स्टफ़ टॉयज़ देख के। अभी आंटी के हाथ में देखना कितना बड़ा है, सारे एक साइज़ के नहीं थे लेकिन सभी बड़े थे। तो ये सबसे बड़े बड़े वाले थे जो हम लोग निकाल रहे थे। एक आंटी के हाथ में है, कितना बड़ा है देखो, लगभग साढ़े तीन फुट से चार फुट के बीच में था। और मैंने यहाँ से एक बहुत ही क्यूट वाला डॉगू परचेज़ किया। उसको ना मैं थोड़ा नहला धुला के आपको दिखाऊंगी। उसके कान के पास में थोड़ा सा गंदा हो रहा है, बस यही बात है। तो जहाँ से भी फैक्ट्री में से निकल के आए हैं सारे, बहुत ही क्यूट थे। और जो मैंने लिया है वाकई यार, रिटेल में बात करूँ दो हज़ार पच्चीस सौ से कम का नहीं है वो, मैंने सिर्फ दो सौ का लिया है। इनसे नेक्स्ट यहाँ पे ओनली फिफ्टी रुपीज़ में बॉक्सेस आपको <laughs> मिल रहे हैं। ऐसा लग रहा था किसी ने ना इनके अंदर का हीरो का हार और मोतियों का हार और सोने का हार ब्रेसलेट निकाल लिया, डब्बे डब्बे छोड़ दिए। बहुत ही सुपर फाइन क्वालिटी के फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ के बॉक्स थे। तो मेरा हाथ तो पहले ही डॉगू को लेके फंस चुका था, तो मैंने फ़िलहाल तो ये परचेज़ नहीं किए, पर अगर आपको मौका मिले तो ज़रूर लेना, कुछ ना कुछ इसमें आपका एडजस्ट हो ही जाएगा। और संडे सदर बाज़ार में आपको बैग्स, अटैची, ट्रैवलिंग बैग सब कुछ सब कुछ मिल जाता है, स्कूल बैग से लेके सब कुछ। तो इनके पास में दो सौ से लेके पच्चीस सौ रुपये तक के आइटम है। इस तरीके के अटैची वगैरह आपको इनके पास में साढ़े छः सौ रुपये से स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। बार्गेनिंग मतलब करा लेना ज़रूर, जो भी ये लोग प्राइस बताएंगे। और आपको सदर पटरी पर ही बच्चों के बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी क्वालिटी वाले इस तरीके के कपड़े मिल जाएंगे। तो इस ये थी सेल पचास रुपए की, चाहे आप निक्कर ले लो चाहे आप इनसे टी शर्ट ले लो, पचास पचास रुपए की सेल है और एक से डेढ़ साल तक के बच्चों का मिल जाएगा। इसके बाद एक दुकान मिलेगी जहाँ पे आपको आर्टिफिशियल हार्ट मिल रहे हैं। ऑफ कोर्स ये आर्टिफिशियल ही है, हार्ट की तो शेप भी ऐसी नहीं होती। तो ये थर्टी रुपीज़ का एक इन्होंने मुझे बताया। अब ये रिटेल में आपको थर्टी का ही देंगे या नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन इनकी दुकान के बिल्कुल पास में लोहे का ऐसा शटर मिलता है, दलालों से सावधान लिखा मिलता है और बहुत सारे स्पोर्ट्स आइटम की आपको शॉप मिलेगी। बस यही जगह है जहाँ से आपका संडे सदर क्रॉकरी मार्केट शुरू हो जाता है, ठीक है, जहाँ पे कुतुब रोड आने लगती है और जो संडे सदर पटरी बाज़ार है वो ख़त्म होने लगता है। तो ये देखिए इस तरीके का गेट है, यहाँ से अंदर आप जाओगे, जैसे ये भैया जा रहे हैं सामान लेके, तो ये आपका पूरा सीधा लगभग सौ मीटर के दायरे में संडे सदर क्रॉकरी मार्केट है, जिसका ब्लॉग मैं बनाती हूँ, जहाँ पे पूरा घर गृहस्थी का आइटम मिलता है। तो ये था आज का ताज़ा ताज़ा वीडियो संडे सदर बाज़ार का। आशा करती हूँ आपको पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए इस तरीके के और वीडियोज़ देखने के लिए। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। God bless.